फ्रेंड्स आज मैं आपको आलू बोर्डा बनाने का एकदम परफेक्ट तरीका बताऊँगा इस तरह से अगर आप आलू बोर्डा बनाएंगे तो बहुत टेस्टी और चटपटा बनेगा और जातर फ्रेंड्स क्या होता है जब हम आलू बोर्डा बनाते हैं बाहर से बोला सा ओयल डाल देना है सरसों का और जब ओयल गरम हो जाए तब हम इसमें एक चम्मच जीरा डाल देंगे और इसी के साथ हम एक चम्मच इसमें राई डाल देंगे और इसको हमने अच्छे से तलकने देना है और जब यह अच्छे से तलक जाए तब हम इसमें हमने आपर ल flavor है वो पूरा निकल जाए और flame को आपने low to medium रखना है यह देखिए यह अच्छे से हो चुके हैं उसके बाद हमने आपर दो प्याज काट लेती बारी बारी पर इसको भी हम इसमें डाल देंगे अगर आप प्याज नहीं काते हैं तो आप प्याज को skip कर सकते हैं और प्याज क दाल देंगे यहाँ पर हमने दो आलू को अबाल लिया था इसमें दो शीटी लगा दी थी हमने उसके बाद हमने इनको आलू को ग्रेट कर लिया था यह देखिए कभी कभी का वतार फ्रेंट्स की आलू में हमारा moisture रहाता है आलू गीले रहा जाते हैं जब हम बॉयल करते है तो उसके लिए आपने इसे थोड़ी देर इनी मसालो के साथ 2-3 मिट इसमें पकाते रहें तो यह आलू हमारे ड्राइव हो जाएगे एकदम से गीले नहीं होंगे उसके बाद हम थोड़ी से मसाले मिला जेते हैं मसालो में हमने बस एक चमच चाट मसाला मिलाना है और आदी थो चूक है हमारे इस नत इन्होंने जो पैन खोड़ा शुरू कर दिया है आलो हमारे अच्छी से हो सौट है है तो इसको हम एक बाओल में ट्रांसफर कर लिए हैं इसे चमच से तोड़ा लेंगे ताकि धंड़े हो जाएं तो हम इसे थोड़ी दैर के लिए रख दिएक यहां पर हमने slice चीज का यूज कर रखा है इसको आपने इस तरह के से तोड़ लेना है यह देखिए इसके छोटे-छोटे बाल स्टाइक के बना लेना है इसको भी हम साइड रख देंगे उसके बाद हम एक कप बेशन लेंगे और इस पर हम आदा चम्मच नमक मिलाएंगे और रहा tasting है पर दो-पिंख हर्दी मिला देंगे हर्दी हम यह आप कलर के लिए मिला रहे हैं उसके बाद हमने आदी जम्मच इसमें अजवाइन मिला देनी है Coot है उसके बाद आपने से पानी मिलाना है और इसका एक पहले थिक बैटर बनाएंगे इस्टव्धिग्र जब आप इसा फैटिंगे आप इसा हाथ से ही फैट सकते हैं तो देखिए उसके बाद हमने थोड़ा सा पानी और डाल दिया है और जो हमारा बैटर है वो तैयार है बेशन का इसको भी हम साइट रख दिंगे उसके बाद हमारे आलू जो है ठंडे हो चुक है अच्छे से यह उसके बाद हमने इसके छोटे छोटे बाल्स लेना है इस तरीके से इसको हाथों में रोल कर लेना है और उसके बाद आपने इसको दूसरे हाथ में रखके बीस से दवाना है यह देखिए इस तरीके से बीस से दवाना है और इसके बीस पर आपने चीज डाल देनी है जो हमन की तलने से पहले हमने इसको बैटर में इस तरीके से डिप करना है यह देखिए और चम्मस से उपर से डाल देना है इसमें इस तरीके से और इस तरीके से उठाके आपने से डारेक्ट तेल में डाल देना है तेल हमने या पर गरम होने के लिए रख दिया था पहले ही तो यह द देखिए हमने आपर सारे डाल दिये हैं हमने पांच पीश डाल लखे हैं भी उसके बाद इसको हिला लेंगे अच्छी तरीके से यह देखिए और जो किनारे किनारे से यह एक्स्ट्रा जो हमारा बेसन है इसको हम निकाल लेंगे इसको आप राइते में या बूंदी इसके बाद हमने इससे दुबारा राइ करना है इससे क्या होता फ्रेंट्स एकदम यह क्रिश्पी बनते हैं एकदम क्रश्पी बनते हैं और बहुत अच्छे लगते हैं खाने में तो पहले आप एक बार half done कर लिजिए उसके बाद आपने इनको एक बार और और फ्राइ करन सबस्सक्राइब जो मज़ा वो अलगी मज़ा एंसöst के साथ है इसको भी आफिसे में तो मैं आपको अभी एक डिकाता हूँ एकडम चीजी बना हुए अंदर से बार्ट से एकडम कृंचि अंधर से एकडम सॉफ्ट तो फ्रेंड्स कैसी लगेगे आपको रेस्पी कॉमेंट करके ज़रूर बताना रेस्पी पसंद आयो तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेर करना ना भूलें मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में न्यू रेस्पी के साथ थैंक यू हव नाइस डे